हो गने हो बड़े, एक पत्र छाह भी, मांग मत मांग मत मांग मत, Agnipath Agnipath Agnipath. Welcome you all at a Future Series Institute's online platform. मैं मदन स्वामी आप सबका स्वागत करता हूं डेली लाइव क्लास में, जो शाम को आठ बजे से ग्यारह बजे के बीच में होती है। और हम लोग कई सारे सब्जेक्ट की बात करते हैं, जिसके अंदर हम लोग नाइन्थ क्लास सिक्स क्लास के जितने भी एंट्रेंस एग्जाम है, एंट्रेंस एग्जाम का मीन्स मैं बता दूं ये क्लासें किसके लिए फ्रूटफुल है। जो बच्चे क्लास फोर्थ से लेकर के नाइन्थ क्लास में किसी भी स्कूलिंग में पढ़ रहे हैं, वो सारे बच्चे ये सारी क्लासें ले सकते हैं, उनके लिए फ्रूटफुल है। नंबर वन चीज। नंबर टू चीज, वो बच्चे जो Sainik school, military school, navodaya school या RIMC की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए स्पेशली डेडिकेटेड क्लास है, क्योंकि हम जितने भी क्वेश्चंस लेते हैं इस क्लासरूम में या जितने भी कॉन्सेप्ट को हम लोग यहाँ डिस्कस करेंगे, उनका मेन थीम, पूरा syllabus based on these kind of examination. तो आप सारे बच्चे इससे जुड़ सकते हैं, सारे बच्चे इन को देख सकते हैं जो क्लास फोर्थ से लेकर नाइन्थ क्लास में रनिंग है या सैनिक, मिलिट्री, नवोदया, RIMC की तैयारी कर रहे हैं। चलिए बात करते हैं आज की क्लास में हम लोग maths की, और maths के अंदर हम लोग डेली बेसिस पे कुछ क्लासें करते हैं और उसके अंदर आज की क्लास का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पे ये रहा। A geometric representation showing the relation between a whole and its part. एक होल और इसके पार्ट को रिप्रेजेंटेशन करना करते हैं तो बोला कि इसमें क्या बनाना पड़ेगा, पाई चार्ट बनाना पड़ेगा, हिस्टोग्राम बनाना पड़ेगा, बार ग्राफ बनाना पड़ेगा, पिक्टोग्राफ बनाना पड़ेगा। पहले तो आपको ये पता होना चाहिए, क्वेश्चन की बात बात में करेंगे। पाई चार्ट में क्या होता है, पाई चार्ट में डेटा को ऐसे सर्कुलर फॉर्म में रिप्रेजेंट किया जाता है। हिस्टोग्राम में क्या होता है, हिस्टोग्राम में डेटा को ऐसे ग्राफ फॉर्मेट में ऐसे रिप्रेजेंट किया जाता है, इस ढंग से रिप्रेजेंट किया जाता है, हिस्टोग्राम बोलते हैं हम लोग। और बार ग्राफ जो होता है वो भी ग्राफ पेपर पे बनता है, लेकिन ये जो इसके रिप्रेजेंटेशन अलग अलग होते हैं, एक एक दूसरे से पास में नहीं होते, अलग अलग फॉर्मेट में बने हुए होते हैं। और पिक्टोग्राफ क्या होता है, पिक्टोरियल फॉर्मेट होता है किसी भी चीज की, जैसे यहाँ पे कुछ पिक्चर्स लगा दी जाती हैं और आगे कुछ नंबर लिख दिया जाता है, ऐसे पिक्चर्स लगा के आगे कुछ नंबर्स ना नंबर का नंबर लिख दिया जाता है। तो इस तरह से ये चार तरह के डेटा को रिप्रेजेंट करने का तरीका है, जिससे डेटा को पढ़ना आसान हो और समय की बचत हो। हम ग्राफ बनाते हैं क्यों है, ग्राफ इसलिए बनाते हैं या चार्ट इसलिए बनाते हैं कि हमारा समय कम से कम यूटिलाइज हो और हम कम समय में ज्यादा चीजें पढ़ पाएं, समझ पाएं। That's the use of graph and any kind of these things. तो अब बात करते हैं हम लोग कि भाई ये geometrical representation showing relation between whole and its part, तो उसका आंसर है पाई चार्ट। पाई चार्ट में हम लोग क्या करते हैं, होल के साथ इसी पार्ट को रिप्रेजेंट करते हैं, क्योंकि होल का मतलब हो गया टोटल ये वाला एरिया, इतने ही एरिया को रिप्रेजेंट करना है मुझे। और मान लीजिए यहाँ पे मुझे 36 36, मान लीजिए आवर्स में से 36 आवर्स में से मान लीजिए मैं 12 आवर्स स्टडी करता हूँ, पढ़ाई करता हूँ, 12 आवर्स स्टडी करता हूँ, तो टोटल को मैं 36 आवर मानूंगा। 12 आवर पढ़ाई करता हूँ, उसको रिप्रेजेंट कैसे करूंगा, तो मैं रिप्रेजेंट ऐसे करूंगा 12 बाई 36, और टोटल एंगल हमेशा 360 डिग्री होता है। यहाँ पे टोटल एंगल हमेशा 360 डिग्री होता है, और इसको इस ढंग से कैलकुलेट करूंगा, आंसर कम्स 120 डिग्री। यानी मैं यहाँ सेंटर से लेकर के 120 डिग्री का एंगल बना के रिप्रेजेंट कर दूंगा कि ये मेरे होल 36 आवर्स का डेटा है और इसमें से 12 आवर्स मैंने क्या करी, स्टडी करी, पढ़ाई करी। तो इस ढंग से मैं पाई चार्ट में रिलेशन को बिल्टअप करता हूँ होल के साथ एक छोटे से पार्ट को। Is that clear? चलिए, आई होप कि आपको समझ में आया होगा ये बात। अगले क्वेश्चन की बात करेंगे हम लोग। A diagonal of a rectangle is inclined to one side of the rectangle is 25 degree. The acute angle between the diagonals. तो एक रेक्टेंगल बनाते हैं हम लोग, और रेक्टेंगल में ये हो गया L, ये हो गया B, और इसके अंदर लिखा हो गया a diagonal of rectangle is inclined to one side of the rectangle, one side के एक एक साइड के साथ। तो डायगोनल बनाते पहले इसके, ये दो डायगोनल बन गए यहाँ पे, ये दो डायगोनल बन गए, ये एक साइड के साथ यहाँ पे एंगल बनाते हैं, तो मैं एंगल को लिख देता हूँ दैट इज 25 डिग्री। और ये पूछ रहा है the acute angle between the diagonals, diagonal के बीच का एक्यूट एंगल। तो देखो ये तो साइड और डायगोनल के बीच का एंगल है, और डायगोनल एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। और दोनों की लेंथ यदि इक्वल है, दोनों डायगोनल बराबर है, और बाइसेक्ट होने के बाद सारे पार्ट क्या होंगे, आपस में बराबर हो जाएंगे, ठीक है। तो अब मुझे पता लग गया कि यदि इस ट्रायंगल की मैं बात कर रहा हूं तो इस ट्रायंगल में ये वाली साइड इसके इक्वल है, तो ये वाला ट्रायंगल हो गया आइसोसेलेस ट्रायंगल। कैसा ट्रायंगल हो गया? आइसोसेलेस ट्रायंगल। और आइसोसेलेस ट्रायंगल में दो साइड इक्वल होती है, उनके एंड में बनने वाले एंगल भी इक्वल होते हैं। ये एंगल 25 डिग्री का है, तो ये एंगल भी कितने डिग्री का होगा, 25 डिग्री का हो जाएगा। अब यदि मैं ट्रायंगल की एंगल सम प्रॉपर्टी की बात करूं तो एक ट्रायंगल के सारे एंगल का सम होता है वन वन एटी डिग्री। कितना डिग्री? 180 डिग्री। दो एंगल गिवन है 25 एंड 25, तो दोनों का सम हो रहा है 50 डिग्री, दोनों का सम हो रहा है 50 डिग्री। अब मुझे ये थर्ड वाला एंगल निकालना हो तो 180 में से 50 डिग्री माइनस कर दूंगा, आंसर आ जाएगा मेरा 130 डिग्री। तो ये एंगल कितना डिग्री का है? 130 डिग्री का एंगल आ गया, 130 डिग्री का एंगल आ गया। लेकिन ऑप्शन में 130 डिग्री नहीं है। दूसरा ये एक्यूट एंगल पूछ रहा है तो 130 डिग्री तो एक्यूट एंगल होता ही नहीं है, वो तो ऑब्ट्यूज एंगल होता है। तो क्या करेंगे, ये एंगल 130, ये एंगल भी 130, रीजन होगा V O I vertical, V O A vertically opposite angle, vertically opposite angle. ये एंगल 130 डिग्री, और यदि मैं इस लाइन की बात करूं तो लाइन कैसी है? स्ट्रेट लाइन। और एक प्रॉपर्टी बोलती है स्ट्रेट लाइन पर बनने वाले सारे एंगल का सम कितना डिग्री होता है? 180 डिग्री। ये यदि 130 डिग्री है तो कितने डिग्री का हो जाएगा? 50 डिग्री का। और ये 50 डिग्री एंगल भी कितना हो जाएगा? 50 डिग्री का। यानी अब ये एंगल क्या है? बिटवीन द डायगोनल्स। ये एंगल क्या है? बिटवीन द डायगोनल्स। ये एंगल क्या है? बिटवीन द डायगोनल्स। और ये एंगल क्या है? बिटवीन द डायगोनल्स। अब इसमें से ये दो एंगल हैं, वो एंगल है ऑब्ट्यूज्ड एंगल, और ये दोनों एंगल कैसे हैं? एक्यूट एंगल। तो मुझे बताना है डायगोनल्स के बीच बनने वाला एक्यूट एंगल, तो answer comes 50 degree, answer comes 50 degree. तो इसका आंसर कितना हो गया? 50 डिग्री। इसका क्या हो गया? आंसर हो गया। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। The sum of three odd consecutive integers is 51। अभी देखो थ्री मंथ तो तीन होता है, पता है आप सबको। ऑड मन क्या होता है? वो नंबर जो क्या हो टू से डिविजिबल ना हो, उन्हें बोलते हैं ऑड नंबर। कॉन्जिक्यूटिव का मतलब होता है कंटिन्यू, लगातार, एक के बाद एक, without any missing the number. जैसे मैंने बोला वन, तो वन का कॉन्जिक्यूटिव कौन है? टू, फिर थ्री, फोर, ये सारे के सारे कॉन्जिक्यूटिव नंबर। लेकिन मैं सिर्फ ऑड नंबर की बात कर रहा हूँ। ऑड नंबर की बात करूंगा तो वन के बाद आएगा थ्री, थ्री के बाद आएगा फाइव, फाइव के बाद आएगा सेवन, सेवन के बाद आएगा नाइन, नाइन के बाद आएगा इलेवन, सो ऑन। यदि मैं इवन की बात करूं तो टू, फोर, सिक्स, एट, टेन, ट्वेल्व, ऐसे चलेगा सब कुछ। लेकिन मैं आपको ये दोनों क्यों बता रहा हूं, बात तो सिर्फ यहाँ ऑड की हो रही है। समझना क्या है यहाँ पे, पहली बात ये समझनी है कि इन दोनों के बीच का डिफरेंस टू का है, डिफरेंस टू का है। यहाँ भी डिफरेंस कितने का है? टू का है। डिफरेंस कितने का है? टू का है। याद ये बात यहाँ रखनी है, समझनी ये बात है। जनरली जैसे ही हम लोग इवन ऑड पढ़ते हैं तो इवन का मतलब होता है टू से डिविजिबल और ऑड का मतलब होता है जो टू से डिविजिबल नहीं। लेकिन जब डिफरेंस की बात आती है, टू कॉन्जिक्यूटिव इवन नंबर हो चाहे टू कॉन्जिक्यूटिव ऑड नंबर हो, डिफरेंस ऑलवेज कितने का रहेगा? दो का ही रहेगा। ये बात कंफर्म करनी है, चाहे इवन नंबर रहे टू कॉन्जिक्यूटिव, चाहे दो कॉन्जिक्यूटिव ऑड नंबर रहे। तो अब आगे की बात समझते हैं हम लोग।
अगली बात आती है इंटीजर। इंटीजर क्या होते हैं? इंटीजर में जीरो आता है, सारे के सारे पॉजिटिव नंबर्स आते हैं और सारे के सारे नेगेटिव नंबर्स आते हैं। अब ये इंटीजर क्यों दिया भाई इसने? इंटीजर इसलिए दिया कि इंटीजर का मतलब होता है कंप्लीट नंबर। कोई भी नंबर पॉइंट वाला नहीं है, डेसिमल वाला नहीं है, कंप्लीट नंबर है। तीनों के तीनों इंटीजर है। इंटीजर का मतलब होता है complete number without any decimal, without any part. यदि माइनस टू तो minus two, one minus one तो माइनस वन, टू तो टू, थ्री तो थ्री, मतलब कंप्लीट नंबर का मतलब होता है इंटीजर। अब आपको कहानी समझ में आ गई होगी कि बात किस चीज़ की कर रहे हैं। हम बात कर रहे हैं यहाँ पे, हम बात कर रहे हैं यहाँ पे थ्री ऑड कॉन्जिक्यूटिव इंटीजर। तो मुझे सबसे पहला कॉन्जिक्यूटिव इंटीजर मैंने x ले लिया। अब अगला ऑड क्या होगा सर? X प्लस टू होगा। अगला ऑड क्या होगा सर? X प्लस क्या होगा? अब यहां पे बात समझनी है कि जैसे ही यदि ऑड नंबर पड़ा तो मैं अगला दिमाग में आता है यार यहाँ तो वन होगा, यहाँ पे थ्री होगा। नहीं, मैंने बोला ना दो कॉन्जिक्यूटिव यदि चाहे इवन नंबर हो चाहे ऑड नंबर हो, डिफरेंस हमेशा किसका रहेगा? टू का रहेगा। तो अगला कॉन्जिक्यूटिव इंटीजर क्या होगा? फोर होगा। तो अब तीनों का सम बोला तो तीनों का सम कर दीजिए, आंसर कम 51। ये तीनों लाइक टर्म से ऐड हो जाएगी, ये हो जाएगा three x. Two plus four कितना हो जाएगा? Six, fifty one. Three x equals to fifty one minus में six, three x is equals to forty five, x का वैल्यू कितना आ गया? तीन। अब यहाँ पे देखिए रख के, ये हो गया मेरा फिफ्टीन, ये फिफ्टीन प्लस टू कितना हो गया? सेवनटीन, ये फिफ्टीन प्लस फोर कितना हो गया? नाइनटीन। चाहो तो इनको ऐड करके देख लो कितना आ रहा है, fifty one. The middle number is, तो बीच का नंबर कौन है? सेवनटीन है, तो राइट आंसर इज सेवनटीन। समझने वाली बात ये थी ऑड के बारे में, कॉन्जिक्यूटिव के बारे में, इंटीजर के बारे में और डिफरेंस के बारे में। चाहे इवन नंबर हो चाहे ऑड नंबर हो, कॉन्जिक्यूटिव है तो हंड्रेड परसेंट डिफरेंस दो का ही रहेगा। बच्चे यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं, दो और चार, उन्हें लगता है इवन नंबर की बात हो रही है, नहीं, ये ऑड हो चाहे इवन हो, डिफरेंस ऑलवेज टू का ही रहता है। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। Which number must be added to each term of the ratio. एक रेशियो में नंबर दे रखा है five one seven to make its eleven ratio twelve. मैं आ, एक बार रेशियो में लिख देता हूं, बाद में इसको फ्रैक्शन में लिख लेंगे। ये फाइव रेशियो सेवन था, इसमें कुछ ना कुछ ऐड करना है और बनाना है इसको eleven ratio twelve, eleven ratio twelve. तो एक काम करते हैं, देखिए दोनों रेशियो में सिर्फ रेशियो में छोड़ने से पार नहीं पड़ेगी, मुझे पहले इसको एक को ओरिजिनल नंबर सपोज करना पड़ेगा। मैं इसका ओरिजिनल नंबर निकाल लेता हूं, मतलब इसको एक किसी ना किसी एक वेरिएबल से मल्टीप्लाई कर देता हूं, कॉमन वेरिएबल से। तो यहाँ पे ओरिजिनल नंबर क्या है फाइव एक्स, यहाँ पे ओरिजिनल नंबर क्या है सेवन एक्स। अब इस ओरिजिनल नंबर में, अब इस ओरिजिनल नंबर में मुझे क्या करना है, कुछ ना कुछ ऐड करना है और मुझे इलेवन बाई ट्वेल्व बनाना है। एक तो तरीका है कि मैं इसकी इक्वेशंस बनाऊं, अब इक्वेशन नहीं बना के एक सिंपल तरीका बताता हूं मैं आपको। इक्वेशन नहीं बनाए हम लोग सीधा करते हैं, चीजों को थोड़ा सा देखना पड़ेगा। देखो फाइव और ये है सेवन, तो बनाना क्या है इलेवन और ट्वेल्व बनाना। यहाँ पे कुछ ना कुछ ऐड करना पड़ेगा आप लोगों को, यहाँ पे कुछ ना कुछ ऐड करना पड़ेगा, इसका आंसर ये। अब इससे कंफर्म हो गया यहाँ पे इलेवन का कोई ना कोई मल्टीपल आएगा, इलेवन का कोई ना कोई मल्टीपल आएगा। अब मुझे बताओ कि फाइव में क्या ऐड करें कि इलेवन का मल्टीपल बन जाए। क्या मैं ट्वेंटी टू ऐड करूं? तो ट्वेंटी टू को ऐड करने से कितना आ रहा है फाइव और ट्वेंटी टू ट्वेंटी सेवन। क्या मैं ट्वेंटी ऐड करूं? ट्वेंटी फाइव। क्या मैं सेवनटीन ऐड करूं? हाँ, सेवनटीन ऐड करने से ट्वेंटी टू आ रहा है। क्या मैं एटीन ऐड करूं? नहीं, इससे पार नहीं। एक बार के लिए इधर सेवनटीन लिख लेते हैं। अब यदि इससे सेट बैठ रहा है तो यहाँ पे मैं बिना देखे एक बार सेवनटीन लिखता हूँ, क्या ये इसको एडजस्ट कर रहा है क्या? हाँ बिल्कुल एडजस्ट कर रहा है, क्योंकि फाइव और सेवनटीन कितना हो रहा है, फाइव और सेवनटीन कितना होता है ट्वेंटी टू, और सेवन और सेवनटीन कितना होता है ट्वेंटी फोर। अब देखो टू से कैंसिल कर दो, आंसर कम्स इलेवन बाई ट्वेल्व। तो हमेशा इस तरह के क्वेश्चंस को आपको सिर्फ ऑप्शन को उठाना है और वैल्यू पुट करना है, और यदि आपकी कैलकुलेशन अच्छी है तो आप इस तरह के क्वेश्चंस को तुरंत कर देंगे विद इन अ वन मिनट, एक मिनट से भी कम समय में आप इसको बना पाएंगे। Let's moving on the next question. The base of right angle triangle. देखिए राइट एंगल ट्राइंगल आप लोगों को अच्छे ढंग से पता होगा, एक ऐसा ट्राइंगल जिसमें वन एंगल कितना डिग्री का होता है, राइट एंगल। राइट एंगल का मतलब 90 डिग्री। एक ऐसा ट्राइंगल जिसका एक एंगल 90 डिग्री उसे क्या बोलते हैं, राइट एंगल ट्राइंगल। hindi में इसका नाम होता है समकोण त्रिभुज, समकोण त्रिभुज।
ठीक है। अब राइट एंगल ट्रायंगल ऐसा होता है, पता लग गया। The base of right angle triangle is 5 centimetre and hypotenuse. अब हाइपोटेनियस क्या होता है? 90 डिग्री के सामने वाली साइड का नाम होता है हाइपोटेनस, ये ध्यान रखना। अब सर बेस कौन सा होता है? सर बेस इसमें कोई भी ले सकते हो आप, बेस इसमें कोई दिक्कत नहीं है, कोई भी ले सकते हो। बेस आप इसको ले लो, कोई फर्क नहीं पड़ता, और बेस आप इसको ले लो, कोई फर्क नहीं पड़ता। सर ये 90 डिग्री के सामने वाला तो हाइपोटेनियस फिक्स हो गया, ये 100% 90 डिग्री के सामने वाले साइड को हमेशा हाइपोटेनियस ही बोलते हैं। इसको बेस बोलेंगे तो इसका नाम हो जाएगा परपेंडिकुलर। परपेंडिकुलर तीनों का कॉम्बिनेशन होता है। राइट एंगल ट्रायंगल में तीनों साइड का नाम होता है, 90 डिग्री का अपोजिट साइड हाइपोटेनियस और रिमेनिंग दो साइड में से एक साइड को बोलेंगे बेस और दूसरे साइड को बोलेंगे हम लोग परपेंडिकुलर। अब इन तीनों साइड्स के अंदर एक रिलेशन होता है, जब दो साइड गिवन हो और थर्ड साइड निकालनी हो तो तीनों का रिलेशन है, इसका नाम होता है पाइथागोरस थ्योरम। वो होता है h का स्क्वायर इक्वल्स टू p का स्क्वायर प्लस b का स्क्वायर, p का स्क्वायर प्लस b का स्क्वायर, यानी हाइपोटेनियस का square is equals to perpendicular का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर। ये रिलेशन होता है पाइथागोरस थ्योरम से राइट एंगल ट्रायंगल की तीनों साइड्स का। अब हाइपोटेनस गिवन है यहाँ पे 13, किसी एक साइड को इसको मान लो बेस, ये मान लीजिए 5, पहले ये निकाल लेते। अब आप बोलेंगे सर ये निकालनी क्या है, निकालना क्या है, इट्स एरिया निकालना है। और राइट एंगल ट्रायंगल में एरिया का फॉर्मूला होता है one by two base multiply with height या परपेंडिकुलर, एक ही बात है। तो मेरे पास जब तक हाइट नहीं होगी, परपेंडिकुलर नहीं होगा, मैं कैलकुलेट नहीं कर सकता, तो मुझे निकालना पड़ेगा। वैल्यू पुट कर दो यहाँ पे, 13 का स्क्वायर, परपेंडिकुलर मेरे पास नहीं है, ये 5 का स्क्वायर, 13 का स्क्वायर 169 होता है, ये p is equal to कितना हो गया 25, 25 को यहाँ भेज दो, 144 इज इक्वल टू p का स्क्वायर, रूट के अंदर 144 इक्वल्स टू p, और ये आ गया 12। इसका आंसर कितना आ गया यहाँ पे, परपेंडिकुलर कितना आ गया, ये आ गया 12 सेंटीमीटर। अब आप लोगों को यदि पाइथागोरियन ट्रिपलेट याद रहती तो ये कैलकुलेट नहीं करना पड़ता, यदि पाइथागोरियन ट्रिपलेट पता होती तो ये कैलकुलेट नहीं करना होता। क्या मतलब पाइथागोरियन ट्रिपलेट का? देखो ये कॉम्बिनेशन होता है कि 3 4 5, इससे हमेशा राइट एंगल ट्रायंगल बनता है, तो इसे बोलते हैं ट्रिपलेट। 6 8 6 और 10 पाइथागोरस ट्रिपलेट, 12 5 और 13 ट्रिपलेट। तो ऐसे ट्रिपलेट्स होती है, इनका कॉम्बिनेशन होता है हमेशा। अब आपको इस वाले क्वेश्चन में कैलकुलेट नहीं करना था, सीधा देखो बेस 5 दे रखा था, हाइपोटेनियस का मतलब, अब देखो ट्रिपलेट में कौन बताएगा हाइपोटेनियस कौन सी है, तो सबसे बड़ी साइड को हाइपोटेनियस बोलते हैं। देखो इसमें सबसे बड़ी साइड 5 है, हाइपोटेनियस, हाइपोटेनियस, हाइपोटेनियस।
इसमें हाइपोटेनियस गिवन था, आपको पता है थर्टीन हो गया हाइपोटेनियस और ये हो गया फाइव, तो तीसरी साइड हमेशा क्या होगी, ट्वेल्व ही होगी। तो ये कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं है, विद इन अ सेकंड आप डायरेक्टली कर सकते हैं। हाँ, यदि आप RIMC का पेपर दे रहे हैं, क्वेश्चन आ गया तो आपको पूरा पूरा करना ही पड़ेगा, इसलिए मैं दोनों तरीके से बता दिया। अब हमने ट्वेल्व निकाल लिया, अब आपने बोला कि वन बाई टू बेस की जगह कितना है फाइव और इसकी जगह कितना है आपका ट्वेल्व, ट्वेल्व से सिक्स टाइम गया, सिक्स फाइव जा कितना हो गया थर्टी सेंटीमीटर। आंसर कितना आ गया थर्टी सेंटीमीटर स्क्वायर। तो इस ढंग से आपको इस क्वेश्चन में एक तो राइट एंगल ट्राइंगल का पता होना चाहिए, पाइथागोरस ट्रिपलेट का पता होना चाहिए और आप लोगों को एरिया का फॉर्मूला आना चाहिए। तीनों बातें आपको आनी चाहिए, तभी जाके क्वेश्चन को बना पाएंगे। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। Two cube have the volume in the ratio one ratio sixty four, the ratio of their surface area of first cube to the to that of the other. ये बोल रहा है कि टू क्यूब है, टू क्यूब है और उनका रेशियो दे रखा है। क्या रेशियो दे रखा है, one ratio sixty, one ratio sixty four, one ratio sixty four. अब मेरे पास वॉल्यूम का रेशियो है, ये वॉल्यूम का रेशियो, और मुझे निकालना है सरफेस एरिया का रेशियो। वॉल्यूम का रेशियो मतलब ये फर्स्ट वाले क्यूब का क्यू सी वन का और ये सेकंड वाले सी टू का वॉल्यूम का रेशियो दे रखा है। यदि आपको वॉल्यूम से साइड में जाना हो, याद रखना वॉल्यूम से साइड निकालनी हो तो आप इस रेशियो का डायरेक्टली क्यूब रूट कर दीजिए, डायरेक्टली क्यूब रूट कर दीजिए यदि क्यूब के अंदर बात चल रही है। वन का क्यूब रूट क्या होता है वन, और सिक्सटी फोर क्यूब रूट क्या होता है फोर, कितना होता है फोर। अब आपको पता लग गया ये दोनों क्यूब की साइड का रेशियो आ गया, एक की साइड वन तो दूसरी साइड कितनी फोर, एक की साइड वन तो दूसरी साइड कितनी फोर, तभी वन का क्यूब वन होगा और फोर का क्यूब सिक्सटी फोर होगा, तभी तो रेशियो आएगा। क्योंकि क्यूब का फॉर्मूला क्या होता है ए क्यूब, तो वन का क्यूब वन और फोर क्यूब सिक्सटी फोर। तो यहां से यदि मुझे साइड का रेशियो निकालना हो तो हमेशा क्यूब रूट करो, वॉल्यूम दे रखा हो क्यूब रूट करो तो आपको साइड का रेशियो मिल जाएगा। साइड का रेशियो दे रखा हो और क्यूब निका, उसका वॉल्यूम निकालना हो तो क्यूब कर दो। लेकिन मुझे क्या निकालना है, एरिया, सरफेस एरिया का रेशियो। तो मान लीजिए सी वन पहले वाला क्यूब, सी टू दूसरे वाला क्यूब, सरफेस एरिया का फॉर्मूला सिक्स इसको मैं छोटा ए, ए स्क्वायर बोल देता हूँ और इसको सिक्स बड़े वाले ए का स्क्वायर, ताकि क्या दोनों साइडें देखो अलग अलग है, एक साइड छोटी है दूसरी साइड बड़ी है। तो सिक्स से सिक्स क्या हो गया कैंसिल, वन का स्क्वायर और यहाँ हो गया फोर का स्क्वायर, वन का स्क्वायर वन होता है, फोर का स्क्वायर सिक्सटी फोर होता है। Answer comes one ratio sixty four, answer comes one ratio sixty four. तो इस तरह के क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट अच्छे ढंग से पता होना चाहिए। अब अब आपको क्या ध्यान रखना है, चीजों को दोबारा से समझ लो एक बार के लिए। यदि वॉल्यूम का रेशियो दे रखा हो डायरेक्टली क्यूब रूट कर दो, ये आ गया वन और फोर। सरफेस एरिया निकालना हो डायरेक्ट इसका स्क्वायर कर दो, बस one ratio sixty, this is the right answer. Clear? अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। इन टू की पावर एन, एन नॉन एज, यदि टू की पावर एन दे रखी है तो एन को क्या बोला जाएगा? क्या बेस बोला जाएगा? नहीं सर, बेस तो ये होता है। क्या कांस्टेंट बोला जाएगा? नहीं सर, कांस्टेंट नहीं है तो चेंज होता रहता है। क्या इसको एक्सपोनेंट बोला जाएगा? Yes, this is called exponent. Variable तो कुछ भी हो सकता है, वेरिएबल तो नहीं बोलेंगे उसको, तो इस this is called exponent, this is called exponent. ये थ्योरी का क्वेश्चन है। लास्ट के दो क्वेश्चन बचे हैं आज की क्लास के, और ये बेहतरीन क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन है। एक्स माइनस, इसको देख के लगता है कि ये नाइन्थ क्लास का पेपर है, अब तक तो लग नहीं रहा था। और मुझे किसका वैल्यू निकालना है? एक्स का स्क्वायर वन बाई एक्स। पहले मैं आपको इसको बड़े तरीके से बताऊंगा, बाद में इसे एक शॉर्टकट बता दूंगा। यदि मुझे इस पे स्क्वायर बनाना है तो स्क्वायरिंग बोथ साइड, तो स्क्वायरिंग बोथ साइड, यहाँ पे स्क्वायरिंग कर दो both side. A minus B, A minus B का होल स्क्वायर क्या होता है? ए का square, A square minus two A B plus B. तो ए का स्क्वायर बोले तो एक्स का स्क्वायर, ए का स्क्वायर बोले तो एक्स का स्क्वायर माइनस टू फॉर्मूले से आ गया, ए की जगह एक्स है, बी की जगह वन बाई एक्स है और प्लस में वन बाई एक्स का होल स्क्वायर। इधर लग गया ए माइनस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला और सिक्सटीन का स्क्वायर टू फिफ्टी सिक्स यहां तक हो गया। तो आप देखेंगे एक्स से एक्स क्या हो गया, कैंसिल, ये हो गया एक्स का स्क्वायर, यहां बचा सिर्फ टू, यहाँ वन का स्क्वायर वन होता है और एक्स का स्क्वायर एक्स स्क्वायर होता है, इक्वल्स टू टू फिफ्टी सिक्स। आपको ये चाहिए और ये चाहिए, ये तो चाहिए आपको, एक्स स्क्वायर चाहिए, फिर प्लस का सिंबल चाहिए, फिर वन बाई एक्स स्क्वायर चाहिए। इतना आपको चाहिए तो माइनस टू नहीं चाहिए, माइनस टू को उधर भेज दो। एक्स का स्क्वायर वन बाई एक्स का स्क्वायर, तो टू फिफ्टी सिक्स में से टू फिफ्टी सिक्स में टू ऐड कर दूंगा तो टू फिफ्टी एट मेरा क्या हो जाएगा, राइट आंसर। टू फिफ्टी एट क्या हो जाएगा मेरा राइट आंसर। अब ये तो हो गया तरीके से। अब यदि पेपर में करना हो और आप RMS या SAINIK SCHOOL का पेपर दे रहे हो तो एक तरीका याद रखिए, ए माइनस ऐसे कोई भी वैल्यू दे रखी है के, और आपको कहां तक पहुंचना है, आपको पहुंचना है ए एक्स का square plus one by x का स्क्वायर। तो फॉर्मूला सीधा सा याद रख लीजिए, दो ऐड कर दीजिए, बस इतना सा काम कर लीजिए। ये गिवन है देखो सोलह, सिक्सटीन का स्क्वायर करो टू फिफ्टी सिक्स, टू ऐड कर दो, आंसर आ गया तुरंत। अब यदि ऐसा दे रखा हो x by x plus one by x equals to k, और आपको निकालना हो एक्स का स्क्वायर, एक्स का स्क्वायर वन बाई एक्स का स्क्वायर, तो बोलेंगे के स्क्वायर माइनस का टू, के स्क्वायर माइनस का टू। ये डायरेक्ट आप शॉर्टकट वाले फॉर्मूलाज लिख लीजिए, आपको ध्यान में रखने हैं, और विद इन माइक्रो सेकंड इसके आंसर्स आप दे सकते हैं बहुत लिमिटेड टाइम में। ये स्क्वायर है, ध्यान रखना, इस स्क्वायर है ये। आज की क्लास का अंतिम क्वेश्चन हम लोग करेंगे। The sum of heights of certain number of player that is seven to eight centimetre. कुछ प्लेयर्स हैं, पता नहीं कितने प्लेयर्स हैं। द मीन हाइट इज 56, यानी मीन आपको दे रखा है, नंबर ऑफ प्लेयर निकालना है, तो आपको मीन का फॉर्मूला पता होना चाहिए। Arithmetic mean that is sum upon में होता है नंबर। सम मतलब sum of all data, N मतलब नंबर्स ऑफ द डेटा, यानी आंकड़ों का योग बटा में आंकड़ों की संख्या बराबर होता है औसत मान। तो सम दे रखा है, देखो आ, अपने मीन दे रखा है, मीन दे रखा है 56, सम दे रखा है कितना सेवन टू एट, और नंबर ऑफ प्लेयर हमें निकालना है कि नंबर ऑफ प्लेयर कितने हैं। एन को इधर लेके आ जाओ तो एन इक्वल्स टू हो जाएगा seven two eight divide by fifty six. अब आपको आपको ये देख करके यहां से तुरंत पता लगा सकते हैं वैसे तो कि सिक्स को किससे मल्टीप्लाई करेंगे, लास्ट में थ्री फोर फाइव, लास्ट में एट आ जाए, तो सिक्स थ्री जा, सिक्स थ्री जा कितना होता है एटीन, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, सिक्स फाइव जा थर्टी, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स। तो आप तुरंत यहाँ से भी आंसर बता सकते हैं। ये आंसर कितना है थर्टीन, आपको यूनिट डिजिट से भी। लेकिन फिर भी आपको यदि काटना हो काटना हो तो आप पहले इसको सेवन से कैंसिल कर लीजिए। सेवन से कितनी बार कटेगा ये, एट टाइम कटेगा। ये सेवन से कितनी बार कटेगा, सेवन वन जा, ये zero one zero four time. Eight से कितनी बार कटेगा ये, थर्टीन टाइम। लेकिन फिर भी आप इसको यूनिट डिजिट से करिएगा। सेवन टू एट दे रखा है और इसको डिवाइड किससे करना है, फिफ्टी सिक्स से। तो आपको ऑप्शंस में देखना है डायरेक्टली कि सिक्स को किससे मल्टीप्लाई करूं एट बन जाए, तो आपको पता होगा कि थ्री से मल्टीप्लाई करने से एट बनता है। सिक्स थ्री जा होता है एटीन, लास्ट में एट आ रहा है ना, तो आपका इधर का यूनिट डिजिट क्या होगा, थ्री होगा। आंसर हो गया खत्म। आपको कैलकुलेशन करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। जितना कम से कम कैलकुलेशन करोगे उतना आपका टाइम बचेगा, और टाइम बचेगा तो ही आप क्या है आगे के क्वेश्चंस को बना पाएंगे।
उम्मीद करते हैं आपको ये क्लासरूम अच्छा लगा होगा। यदि क्लासरूम अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। अगली क्लास में मिलेंगे हम लोग इसी तरह के बेहतरीन क्वेश्चंस। अभी हम लोग RMS के कुछ क्वेश्चंस कर रहे हैं, फिर SAINIK SCHOOL, मिलिट्री स्कूल हो गया, RMS मतलब मिलिट्री स्कूल तो कर ही रहे हैं हम लोग, उसके बाद navodaya school के पेपर भी लेके आएंगे, फिर RIMC के क्वेश्चन पेपर भी हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। चलिए मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक उन्हें ख्याल रखें, खूब सारी पढ़ाई करें। Wishing you very all the best and जय हिंद।